हैदरबाद में चल लए दूसरे टेस्ट मैच में शुरक्षा घेरा तोड़ के विराट कोहली के गले लगने वाले फैन महम्मद खान पे मामला दर्ज हो गया है जे आपको बता दें कि सब उस समय हैरान रहे खिराड़ी कि जब एक महम्मद खान नाम के युवक ने शुरक्षा घेरा तोड़ा और बीच मैच के दौरान कोहली के गले लगा और उसके बाद सेलफी लेने लगा हाला कि जल्दबाजी में पुलिस ने उसे जल्द ही मैदान से हटाया और आज उसके खिलाफ F.I.R. दर्ज हो गई है और मुकदमे के तहट उसे सजा भी होगी क्योंकि आपको बता दें कि सुरक्षा के मद्दे में जब देखा जाए तो ये बहुत बड़ी चूख है तो कि अगर विराट कोहली के गले तक कोई पहुँच जाता है और उसे गले मिलता है तो ऐसे में वो उनको नुक्सान भी पहुँचा सकता है तो देखना यह है कि क्या विराट कोहली मुहमुद खान के पचाव में आते हैं या फिर आगे से ऐसा नहों तो इसके लिए सजा का ऐलान होता है आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए कमेंट बॉक्स में हमें बताईए